हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel Gautam coaching classes में। तो दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमने क्लास टेंथ NCERT का Geography का चैप्टर टू स्टार्ट किया था, है ना, जिसका क्या नाम था, forest and wildlife resources. Okay, ये चैप्टर हमने स्टार्ट किया है और इस चैप्टर के ऑलरेडी हमने तीन पार्ट अपलोड कर दिए हैं बच्चों। अगर आपने नहीं देखा है तो वो आप पार्ट्स जाके प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। ठीक है, ओके। तो दोस्तों हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ लिया था, पिछली क्लास में हमने conservation of forest and wildlife resources के बारे में पढ़ लिया था। आज जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा types and distribution of forest and wildlife resources. Okay, तो इनके टाइप्स के बारे में, उनके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ना है कि कहाँ कहाँ पे कितना कितना पार्ट जो है वो Forest का है, क्या है, कैसा है, सबके कंपोजिशन के बारे में पढ़ना है। इन सब चीज़ों के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। So even if we want to conserve our vast forest and wildlife resources, it is rather difficult to manage, control and regulate them. In India, much of its forest and wildlife resources are either owned or managed by the government through the forest department or the other depar- other government departments. These are classified under the following categories. तो दोस्तों क्या है भाई, सीधी सी बात है कि अगर आपको कंजर्व, ठीक है, आपको अगर Forest को कंजर्व करके रखना है, Forest कंजर्वेशन करना है, तो Forest कंजर्वेशन उतना आपके लिए डिफ़िकल्ट नहीं होता है जितना डिफ़िकल्ट आपके लिए उसको मैनेज करना होता है, Forest को रेगुलेट करना होता है, Forest को कंट्रोल करना होता है। ठीक है ना। और अगर हम इंडिया की बात करते हैं दोस्तों, तो इंडिया के अंदर Forest और wildlife resources का जो मेन मैनेजमेंट अगर हम बात करें तो वो गवर्नमेंट के थ्रू किया जाता है, थ्रू द Forest डिपार्टमेंट। तो आपने देखा होगा कि हर एक स्टेट के अंदर स्टेट Forest डिपार्टमेंट होता है, जिसके द्वारा क्या होता है कि वहाँ के जो Forest हैं उनके पे ध्यान रखा जाता है। ठीक है, उसके द्वारा। तो यही बात की जा रही है कि अगर आपको क्या करना है, कंजर्वेशन करना है, तो कंजर्वेशन से डिफ़िकल्ट टास्क जो होगा वो क्या होगा, उनको मैनेज करना, उनको कंट्रोल करना और उनको रेगुलेट करना। ठीक है, और ये किसके द्वारा किया जाता है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के थ्रू किया जाता है, Forest डिपार्टमेंट्स बना दिए जाते हैं, उनके थ्रू ये किया जाता है। ठीक है, फिर तो दोस्तों आगे देख लेते हैं कि ये Forest को कितनी कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, है ना। तो Forest को दोस्तों मेनली तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। ठीक है, first is reserved forest, second is protected forest and third one is unclassed forest. Okay, तो अब हम तीनों के बारे में एक एक करके पढ़ते हैं, है ना।
तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे रिजर्व्ड Forest क्या होते हैं। तो more than half of the total land mass has been declared as reserved forest. तो क्या होता है, क्या हुआ दोस्तों, आधी से ज़्यादा जो टोटल Forest लैंड है हमारे यहाँ, जितना भी पूरे Forest पाए जाते हैं उसकी आधी लैंड क्या है, हमने ऐसा रिजर्व्ड Forest डिक्लेयर कर रखी है due to conservation of the forest and wildlife resources. Okay, तो Forest और wildlife resources के कंजर्वेशन को कंसर्न में रखते हुए हमने दोस्तों ये क्या किया हुआ है, half of the forest land हमने उसको रिजर्व्ड Forest के रूप में डिक्लेयर करके रखा हुआ है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। एंड फिर आगे देखते हैं, आगे है protected forest. Okay, almost one third of the total forest area is protected forest as declared by the forest department. Okay, तो हमारा जो टोटल Forest है उसका वन थर्ड भाग, ओके, क्या बोल रहा हूँ मैं, टोटल Forest एरिया जितना है हमारा उसका वन थर्ड पार्ट जो है वो प्रोटेक्टेड Forest के नाम से अपने उसको क्या किया हुआ है, डिक्लेयर किया हुआ है। किन्ने, Forest डिपार्टमेंट ने, है ना, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का Forest डिपार्टमेंट होता है, वो उसने क्या करके रखा हुआ है, प्रोटेक्टेड Forest के नाम से उसको डिक्लेयर कर रखा है almost one third land of the total forest area. ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, and this forest land are protected from any further depletion. Okay, तो इसको दोस्तों प्रोटेक्टेड Forest के नाम से क्यों रखा गया है कि आगे इनका डिप्लीशन ना किया जाए, यानी कि आगे जो है दोस्तों इनको ख़त्म ना किया जा सके, क्योंकि अपन ने पढ़ा था कि Forest का डिप्लीशन हो रहा था, है ना। पह-, पिछली में हमने क्या पढ़ा था पिछली क्लासेस में कि भाई Forest का धीरे-धीरे डिप-, डिप्लीशन हो रहा था। डिप्लीशन का मतलब Forest को धीरे-धीरे ख़त्म किया जा रहा था, है ना। तो इसको आगे कोई डिप्लीशन ना हो, आगे हमारे Forest ख़त्म ना हो, इसीलिए दोस्तों इसको प्रोटेक्टेड Forest के नाम से जाना जाता है और प्रोटेक्टेड Forest के नाम से डिक्लेयर किया गया है, क्योंकि इसको हम आगे डिप्लीशन होने से प्रोटेक्ट करते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आई आपको। फिर दोस्तों थर्ड देख लेते हैं। थर्ड में क्या आता है, अनक्लेज्ड Forest आता है। ठीक है, and these are other forest and waste land belonging to both government and private individuals and communities. Okay दोस्तों, तो अनक्लेज्ड Forest में कौन-कौन से आ जाते हैं दोस्तों? अनक्लेज्ड Forest में ये आ जाते हैं जिनको किसी भी नाम से कोई डिक्लेयर नहीं किया हुआ है, बाकी की जो इन दोनों को प्रोटेक्टेड और रिजर्व्ड Forest को छोड़ के जो भी वेस्ट लैंड बची है और या जो भी बचे हुए Forest हैं, जो या तो गवर्नमेंट के भी हो सकते हैं या प्राइवेट इंडिविजुअल्स के भी हो सकते हैं और कम्युनिटीज़ के हो सकते हैं, वो क्या कहलाते हैं दोस्तों, अनक्लेज्ड Forest कहलाते हैं। एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि रिजर्व्ड जो Forest होते हैं और प्रोटेक्टेड Forest होते हैं उनको छोड़कर जो भी बचे हुए Forest हैं या जो भी बचे हुए अपने Forest होते हैं, वेस्ट लैंड वगैरह होते हैं, वो सब क्या होते हैं, अनक्लच्ड Forest कहलाते हैं। जो भी, जो गवर्नमेंट के थ्रू तो हो सकते हैं, मतलब गवर्नमेंट के भी हो सकते हैं, ठीक है, और प्राइवेट इंडिविजुअल्स के भी हो सकते हैं। लेकिन आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि प्रोटेक्टेड और रिजर्व्ड Forest जो हैं ये केवल गवर्नमेंट के ही होते हैं, यानी कि गवर्नमेंट ही इन पर क्या करती है दोस्तों, कंट्रोल करती है और इनका मैनेजमेंट करती है। इस बात का आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं फिर हम, है ना। तो दोस्तों आगे देखते हैं हम, reserved and protected forest are also referred to as permanent forest estates maintained for the purpose of producing timber and other forest produce and for protective reason. हाँ, जैसे मध्य प्रदेश की अगर अपन बात कर लें, ठीक है, तो यहाँ क्या बोला जा रहा है दोस्तों, यहाँ बोला जा रहा है जो रिजर्व्ड और प्रोटेक्टेड Forest है उनको हम एज अ परमानेंट Forest भी बोलते हैं, ओके, परमानेंट Forest estates बोलते हैं, जिनको एक खास पर्पस के लिए, वो पर्पस क्या दोस्तों, टिम्बर प्रोड्यूस करना हो सकता है, ठीक है, और अदर जो Forest प्रोडक्ट्स होते हैं उनके लिए हम उसको यूज़ कर सकते हैं, मतलब जो गवर्नमेंट है वो यूज़ करती है, ठीक है ना। और प्रोटेक्टिव रीजंस के लिए, प्रोटेक्टिव रीजंस का मतलब ये है दोस्तों कि अगर मान लीजिए गवर्नमेंट को उसका यूज़ करना है, या गवर्नमेंट अगर Forest का यूज़ कर रही है और उसने प्रोटेक्टेड Forest के नाम से अगर या रिजर्व Forest के नाम से उस Forest को डिक्लेयर किया हुआ है, तो आप ये इंश्योर करके चलते हैं कि उस Forest का डिप्लीशन नहीं होगा या उस Forest को कोई भी क्षति नहीं पहुंचाई जाएगी, ठीक है। तो वो एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए ही उस Forest का क्या करते हैं दोस्तों, यूज़ करते हैं, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। फिर जैसे हम बात कर लेते हैं किसकी, मध्य प्रदेश की, तो Madhya Pradesh has the largest area under permanent forest. ये बात आपको ध्यान में रखना है कि मध्य प्रदेश के पास, ठीक है, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा परमानेंट Forest का एरिया है, यानी कि जो रिजर्व Forest और प्रोटेक्टेड Forest है इनका सबसे ज़्यादा एरिया जो है दोस्तों वो मध्य प्रदेश के अंदर है, ठीक है। Constituting 75% of it total forest area. तो टोटल Forest एरिया का 75% कहाँ है, मध्य प्रदेश के अंदर। फिर आता है Jammu and Kashmir, Andhra Pradesh, Uttarakhand, Kerala, Tamil Nadu, West Bengal, Maharashtra have the largest percentage of reserved forest of its total forest area. Okay, तो टोटल Forest एरिया के रिजर्व्ड Forest में इनका बहुत बड़ा परसेंटेज है इन सब राज्यों का, है ना, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, उत्तराखंड, बंगाल, जम्मू कश्मीर, आंध्र प्रदेश, Maharashtra. And whereas Bihar, Haryana, Punjab, Himachal Pradesh, Odisha and Rajasthan have a bulk of it under protected forest. तो ये जो राज्य हैं बिहार, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल, उड़ीसा, राजस्थान, इनके पास प्रोटेक्टेड Forest का ज़्यादा बल्क है, यानी प्रोटेक्टेड Forest का जो एरिया वो यहाँ पे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। और जो अपने रिजर्व्ड Forest का देखा वो बाकी के राज्यों में देख लिया, उत्तराखंड, केरला वगैरह में, और जो प्रोटेक्टेड Forest का है ये बिहार, हरियाणा वाली जगहों में ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है।
And all north eastern states and parts of Gujarat have a very high percentage of their forest as unclashed forest. Okay okay, तो अगर अपन अपने नॉर्थ ईस्ट की बात कर लें और गुजरात की बात कर लें तो दोस्तों यहाँ पे अनक्लैश्ड Forest का एरिया सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तो ये कुछ राज्य हैं जो आपको ध्यान रखना है कि जिनमें किसका परसेंटेज, कौन से Forest का परसेंटेज ज़्यादा होता है। जो अभी अपन ने तीन Forest की कैटेगरीज पढ़ी है, उन तीनों कैटेगरीज में से कौन सा कौन सा जो Forest है वो किस किन राज्यों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है और कौन सा किन राज्यों में ज़्यादा नहीं पाया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, यहाँ ये बताया हुआ है। चलिए आगे का जो हमारा टॉपिक है वो है कम्युनिटी एंड कंजर्वेशन। ओके, तो चलिए देखते हैं कंजर्वेशन के बारे में बताया हुआ है इन्होंने। And conservation strategies are not new in our country. Okay, तो कंजर्वेशन स्ट्रेटजी नहीं है हमारी, नई नहीं है हमारी कंट्री में। We often ignore that in India forests are also home to some of the traditional communities. In some of areas, local communities are struggling to conserve these habitat along the government officials recognizing that only this will secure their own long-term livelihood. Okay, तो क्या होता है दोस्तों, हमारे यहाँ बहुत सारी पुरानी ट्रेडिशनल कम्युनिटीज़ भी पाई जाती है और उन कम्युनिटीज़ ने लगातार समय दर समय अगर अपन बात करें तो Forest को जो कंजर्व करने के लिए बहुत सारे प्रयास किए हैं। ठीक है, बहुत सारे स्ट्रगल उन्होंने किए हैं Forest को कंजर्व करने के लिए। ठीक है, और उनके हैबिटेट को बचाने के लिए। ठीक है ना, जब along with the government officials. Okay, तो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स जो होते हैं उन्होंने भी काफ़ी जो है अपने क्या किए हैं, प्रयास किए हैं Forest को कंजर्व करने के लिए। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। फिर अगर अपन बात करें इन सरिस्का टाइगर रिजर्व, राजस्थान के अंदर है Sariska tiger reserve, villagers have fought against mining by citing the wildlife protection act. Okay, तो दोस्तों क्या हुआ, विलेजर्स ने यहाँ पे सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान के अंदर विलेजर्स ने क्या किया, फाइट की अगेंस्ट माइनिंग, क्योंकि ये Forest में माइनिंग कर रहे थे, है ना, Forest में माइनिंग का मामला था, तो Forest में माइनिंग का लोगों ने वहाँ पे क्या किया दोस्तों, वहाँ पे यहाँ पे विरोध कर दिया। ठीक है, किसका हवाला देते हुए, wildlife protection act का हवाला देते हुए, wildlife प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर जो चीज़ें लिखी हुई हैं उनको तमाम चीज़ों को बताते हुए वहाँ पे क्या किया लोग दोस्तों, लोगों ने जो विलेजर्स थे वहाँ के लोगों ने वहाँ पे जो माइनिंग हो रही थी उसका विरोध किया।
In many areas villagers themselves are protecting habitat and explicitly rejecting government involvement. Okay, तो दोस्तों आज भी हमारे यहाँ अगर आप नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में देखेंगे तो कुछ जो अपने राज्य हैं उनमें अभी भी ऐसी कम्युनिटीज़ रहती है, ऐसी ट्राइब्स रहती हैं जो अपने Forest के अंदर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को तक नहीं आने देती है। ठीक है, अगर वहाँ पे कोई जाता है तो फिर उसका क्या हाल होता है वो आपको अच्छा से पता है। ठीक है, तो वो अभी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स तक को वहाँ पे अलाउ नहीं करते हैं और वो अपने हैबिटेट को किसी भी तरीके से नुकसान पहुँचाने नहीं देना चाहते हैं। ठीक है, The inhabitants of the five villagers in Alwar district of Rajasthan have declared 1200 hectare of forest as the Bhairodev Dakav Sanctuary, declaring their own set of rules and regulations which do not allow hunting. ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे पांच जो विलेजेस हैं, ठीक है, तो अलवार डिस्ट्रिक्ट के अंदर अपन देखें, राजस्थान के अंदर अलवार डिस्ट्रिक्ट के अंदर पांच जो गांव हैं, पांच गांवों के लोग जो हैं वहाँ पे उन्होंने क्या किया है दोस्तों, अलग ही एक अपना रूल्स एंड रेगुलेशंस बना के रखा हुआ है। ठीक है, अलग ही रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए हैं जो कि हंटिंग बिल्कुल वहाँ पे अलाउ नहीं करते हैं और वहाँ पे कोई अवैध जो खनन होता है वो भी नहीं कर सकते, माइनिंग वगैरह कुछ नहीं हो सकती। ठीक है ना, और वहाँ का जो Forest है उसका नाम क्या है, भैरव देव दकाव सेंचुरी। ठीक है, सेंचुरी मेन है इसका, भैरव देव दकाव नाम से क्या है, और 1200 हेक्टेयर्स का है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, and are protecting the wildlife against outside encroachment. तो आ, बाहर से होने वाली जितनी भी चीज़ें, बाहर से बिल्कुल कोई भी इन्वॉल्वमेंट्स को ये लोग अलाउ नहीं करते हैं। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। चलिए आगे क्या है फिर, आगे लिखा हुआ है sacred groves a wealth of diverse and rare species. Okay, तो सेक्रेड ग्रोव्स का मतलब क्या होता है दोस्तों, पवित्र जो अपने पेड़ पौधे होते हैं उनके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। ठीक है, चलिए आ, क्या बोल रहा है फिर, डाइवर्स और रेयर स्पीशीज, ठीक है, जो बहुत कम मिलती है उनके बारे में। चलिए देखते हैं आगे। Nature worship is an age old tribal belief based on the premise that all creations of nature have to be protected. Okay, तो क्या हो रहा है भाई, जो ओल्ड ट्राइब्स है, जो बहुत पुरानी ट्राइब्स है दोस्तों, वो क्या बोलते हैं कि नेचर वर्शिप यानी प्रकृति की क्या करनी चाहिए, हमें पूजा करनी चाहिए। और प्रकृति की पूजा करते हुए क्या होता है दोस्तों, प्रकृति की पूजा करते हुए हमारा ये फ़र्ज़ बनता है, और प्रकृति की पूजा का मतलब ही ये होता है कि आप क्या करें, नेचर को प्रोटेक्ट करें। ठीक है, सभी क्रिएशंस जो कि नेचर के द्वारा जो भी बनाया गया है, नेचर के, के क्रिएशंस जो भी नेचर के क्रिएशंस हैं उन सभी को प्रोटेक्ट को उन सभी को प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए। ठीक है, and such beliefs have preserved several virgin forest in pristine from Called sacred groves. Okay, तो यही बिलीव्स ने आज तक जो है काफ़ी जो पेड़ पौधे हैं जिनको हम सेक्रेड ग्रूव्स बोलते हैं उनको आज तक क्या रखा हुआ है दोस्तों, प्रिजर्व करके रखा हुआ है। ठीक है, the forest of god and goddess. Okay, इसको अपन क्या बोलते हैं, सेक्रेड ग्रूव्स को, the forest of god and goddess. Okay ना, तो भगवान के क्या, भगवान के forest, ठीक है, भगवान के जंगल, ठीक है, ये कह सकते हैं अगर आप। Okay, and these patches of forest और parts of large forest have been left untouched by the local people and any interference with them is banned. Okay दोस्तों, तो क्या बोल रहा है यहाँ पे, ये बोल रहा है कि वहाँ अपने जो लोकल पीपल होते हैं वहाँ के लोग, उनको भी वो क्या नहीं करने देते, टच नहीं करने देते हैं। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी, उनको भी टच नहीं करने देते हैं और बाहरी जो इंटरफेरेंस है किसी भी तरीके का वो उसको क्या करके रखते हैं, बैन करके रखे हुए हैं। ठीक है, ट्राइब्स ने। And certain societies revere a particular tree which they have preserved from time immemorial. बहुत पुराने टाइम से एक पर्टिकुलर ट्री है, है ना, बहुत सारी सोसाइटीज़ ने उनको क्या करके रखा है, प्रिजर्व करके रखा है। जैसे हम बात करते हैं the Mundas and the Santhal of Chota Nagpur region. ठीक है, जैसे मुंडास की अपन बात करें, अर्जुन मुंडा, बिरसा मुंडा आपने सुना होगा। ठीक है, तो मुंडा एक और संथाल, ठीक है, संथाली छत्तीसगढ़ के आसपास जो होती है ये। तो छोटा नागपुर प्लेट्यू की अगर अपन बात करते हैं तो छोटा नागपुर प्लेट्यू के पास ये लोग क्या करते हैं दोस्तों, ये जो ट्राइब होती है ये महुआ, ठीक है, महुआ जो अपना पौधा वो पेड़ होता है, महुए का पेड़ आपने सुना होगा, ठीक है, गांव में बहुत ज़्यादा होता है महुआ, जिसका साइंटिफिक नेम जो है वो है बेसिया लेतिफोलिया। ठीक है, बेसिया लेतिफोलिया। और कदम्ब, है ना, कदम तो आपने देखा ही होगा, है ना, जिसका क्या होता है, एंथोकेफलस कैडाम्बा। ओके, एंथोकेफलस और कैदाम्बा जो है वो इसका साइंटिफिक नेम है, ठीक है, कदम का। और महुआ का क्या है, बेसिया लेतिफोलिया। तो ये दोनों इसकी ये पूजा करते थे, ठीक है, है ना। तो इसी के कारण ये क्या है, बहुत सालों से ये क्या करते आए हैं, इन ट्रीज को प्रिजर्व करते हुए आए हैं, ठीक है। और अगर अपन बात करें तो क्या भाई ये स्पीशीज़ अभी तक क्या है, प्रिजर्व है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने प्रिजर्व करके रखा हुआ है, ठीक है, ये इसकी ऐसा पूजा करते हैं उनकी, ठीक है ना। And the tribe tribals of Odisha and Bihar worship the tamarind, ठीक है, जो टैमरिंड है।
इमली, है ना, जिसका वैज्ञानिक नाम क्या है, वैज्ञानिक नाम जो है उसका वो है टेमरिंडस इंडिका, है ना, ये तो इसी से मिलता जुलता है, टेमरिंडस इंडिका। और मैंगो, आम का पेड़ जो होता है, जिसका जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है मैग्नीफेरा इंडिका, ठीक है, क्या होता है, मैग्नीफेरा इंडिका होता है। ट्रीज ड्यूरिंग वेडिंग्स, तो ये वेडिंग्स के थ्रू क्या करते हैं दोस्तों, वेडिंग जब होती है, शादी जब होती है, तो ये इनकी पूजा की जाती है, है ना। कहाँ पे पूजा की जाती है, अभी मैंने आपको बताया था, ट्राइबल्स जो लोग जो होते हैं उड़ीसा और बिहार के अंदर, वो इनकी पूजा करते हैं, ठीक है। किसकी, टेमरिंड, इमली और मैंगो, आम की, ठीक है, टेमरिंड और मैंगो की। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और जो याद रखने वाली बात मेन है दोस्तों, वो इनके साइंटिफिक नेम है, उनको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं वो। फिर आगे क्या बोल रहा है, to many of us peepal and banyan tree are considered sacred. तो हम लोग क्या हैं दोस्तों, हाँ, जैसे अपने जैसे लोग जो होते हैं, और काफ़ी अगर अपन पूरे भारत में बात करें तो पीपल और बेनियन ट्रीज, ठीक है, पीपल और बेनियन ट्रीज जो हैं इनको हम बहुत ही पवित्र जो है ट्रीज हैं वो मानते हैं, ठीक है, बहुत ही पवित्र इनको हम पेड़ मानते हैं, ठीक है, पूजा करते हैं। और आगे देखते हैं अपन, Indian society comprises several cultures, each of its own set of traditional method of conserving nature and its creations. तो दोस्तों अगर अपन देखें तो अपने डिफरेंट कल्चर्स यहाँ पे पाए जाते हैं और अपने अपने कल्चर के हिसाब से हम अपने जो नेचर है उसको कंजर्व करने के लिए अलग-अलग अपनी मेथड जो है वो हमने अपनाए हुए हैं, ठीक है। Sacred qualities are often ascribed of ascribed to springs, mountain peaks, plants and animals which are closely protected. Okay, तो अगर अपन बात करते हैं सेक्रेड क्वालिटीज़ की, तो पवित्रता के नाम पर, ठीक है, तो पवित्रता के नाम पर क्या है दोस्तों, पवित्रता के नाम पर हम क्या करते हैं, अ-, अक्सर अपन बोलते हैं कि भाई माउंटेन पीक्स जो है, प्लांट्स, एनिमल्स, है ना, जो कि बिल्कुल ही प्रोटेक्टेड होना ही चाहिए, जो कि बिल्कुल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसको अपन ने क्या मान लिया है, उसी को अपन ने मान लिया है क्या दोस्तों, उसी को अपन ने पवित्र मान लिया है और जिसकी हम क्या करते हैं, पूजा करते हैं। आप समझे, यानी कि क्या है कि अपन क्या करते हैं, आप मान लेते हैं कि ऐसे तो लोग समझने वाले हैं नहीं, है ना, कि भाई अगर आप किसी लोगों को बोलेंगे कि भैया आप पेड़ मत काटो तो बोलेंगे नहीं हम तो काटेंगे क्योंकि हमारा फ़ायदा हो रहा है। लेकिन अगर आप उनको बोल देंगे नहीं भैया ये पेड़ जो है ये भगवान का है और इसमें भगवान निवास करते हैं, अगर आप इसकी पूजा करोगे तो वो आपको बहुत देंगे, है ना, वो आपको माला माल कर देंगे, तो फिर वो क्या बोलेगा, उसकी पूजा करने लगेगा। यानी कि क्या हुआ दोस्तों, आपने क्या किया, आपने उसको प्यार से ना समझा के उसको एक डायरेक्शन दे दी कि भाई ये बहुत पवित्र पेड़ है, इसकी पूजा करनी चाहिए, तो वो मान गया, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है दोस्तों, इनको प्रोटेक्ट किया जाता है सेक्रेड क्वालिटीज़ को यूज़ में लेकर, ठीक है, ये ध्यान में रखना है आपको। You will find troops of macaques and langurs around many temples. Okay, तो दोस्तों अपने अब यहाँ पे आया है एक वर्ड मकैक्यूज। तो मकैक्यूज दोस्तों ये ओल्ड वर्ल्ड मंकी होते हैं, है ना, जिनका मुंह जो है वो थोड़ा सा लंबा होता है, उनके लिए यूज़ किया जाता है ये मकैक्यूज। और लंगूर तो आप जानते ही हैं फिर, है ना, जो बंदर्स होते हैं वो अपने टेम्पल्स के आसपास क्या होते हैं आपको बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं, कई टेम्पल्स के पास, पास आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। And they are fed daily and treated as a part of temple devotees, ठीक है। तो उनको भी क्या है दोस्तों, उनको भी प्रोटेक्शन मिल जाता है क्योंकि हम उनको एज अ डिवोटीज़ बोलते हैं, टेम्पल डिवोटीज़ बोलते हैं, उनको भी हम ऐसा भगवान मानते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ अगर अपन हिंदू धर्म की बात करें तो हिंदू धर्म में अपन बंदर को हनुमान जी की कैटेगरी में रखते हैं, यानी अपन क्या करते हैं दोस्तों, कहीं भी अगर आपको बंदर दिख जाता है तो अपन क्या करते हैं उसको, अपन उसको बोलते हैं हनुमान जी के तौर पे अपन उसको ट्रीट करते हैं और उसको अपन हाथ जोड़ते हैं, ठीक है। तो वही ये बोला जा रहा है कि उनको भी ऐसा डिवोटी ट्रीट किया जाता है। And in the around Bishnoi villages in Rajasthan herd of black buck, है ना, बिश्नोई विलेज, बिश्नोई विलेज जो है, बिश्नोई विलेजेस राजस्थान के अंदर, वहाँ पे अगर अपन बात करें ब्लैक बक चिंकारा बोलते हैं उसको, अपन पहले भी अपन ने देखा था ये, है ना, नील गाय and peacocks can be seen as a integral part of its community and nobody harms them. Okay, तो वो अपने एक इंटीग्रेटेड पार्ट मानते हैं दोस्तों, इंटीग्रल पार्ट मानते हैं। इंटीग्रल पार्ट का मतलब क्या है कि उनके बिना, यानी कि एक बात अगर अपन बात करें कि जैसे ब्लैक बक, नील गाय, पिकॉक्स वगैरह हो गए, इनके बिना जो है अपनी कम्युनिटी पूरी नहीं होती है, इनके बिना अपनी जो है वो एक पूरा जो अपन बोल सकते हैं कि अपना जो पूरा धर्म है या अपनी कम्युनिटी है वो उनकी पूरी नहीं होती, उसको ऐसा इंटीग्रल पार्ट मानते हैं वो अपनी कम्युनिटी का, और उसको कोई भी हार्म नहीं कर सकता और उसको कोई भी हार्म करता नहीं है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखना है। और, और दोस्तों यहाँ एक एक्टिविटी दी हुई है, and write and short essay on any practices which you may have observed and practised in your everyday lives that conserved and protect the environment around you. तो आपके आसपास जितनी भी प्रैक्टिसेस हुई है वो सब प्रैक्टिस आपको लिखना है, उसके ऊपर एक शॉर्ट एसे लिखना है जो कि आपने अपनी रोज़मर्रा के जीवन में देखी होगी, कंजर्व करते हुए, प्रोटेक्ट करते हुए एनवायरनमेंट को, ठीक है। ये आपको लिखना है, ये आपका काम है, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं हम, है ना, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, the famous Chipko movement in the Himalayas has not only successfully resisted deforestation in several areas but has also shown that community afforestation with indigenous species can be enormously successful. तो दोस्तों आपने चिपको मूवमेंट के बारे में सुना हुआ, सुंदरलाल बहुगुणा, है ना, सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में ये हुआ था, ठीक है। और यहाँ क्या हुआ था दोस्तों, चिपको मूवमेंट के दौरान यहाँ पे लोग क्या हो गए थे, पेड़ों से चिपक गए थे। और पेड़ों से चिपकने के बाद क्या हुआ था दोस्तों, पेड़ों से चिपकने के बाद लोगों ने कहा था कि अगर आपको पेड़ काटना है तो पहले हमें काटना होगा। तो वहाँ के जो लोग हैं वो वहाँ पे क्या हो गए थे दोस्तों, मजबूर हो गए थे। और एक्चुअल में क्या हुआ था कि वहाँ पे जो Forest है वो कंजर्व हो गए थे। तो ये एक मूवमेंट था जो कि किसको चला, किसको बचाने के लिए चलाया गया था, ये पेड़ों को बचाने के लिए फॉर ऑब्वियसली चलाया गया था, जो Forest होते हैं उनको बचाने के लिए किया गया था। और इसने डिफॉरेस्टेशन को सक्सेसफुली रेजिस्ट, रेजिस्ट किया, ठीक है, हिमालय में हुआ था, ठीक है, उत्तराखंड के अंदर इन सेवरल एरियाज। और इसने ये भी बता दिया कि कम्युनिटी अफॉरेस्टेशन जो है, क्या बोला मैंने, कम्युनिटी अफॉरेस्टेशन जो है वो क्या है दोस्तों, इंडिजीनियस स्पेशीज का बहुत ही सक्सेसफुल हो सकता है और ये सक्सेसफुल हुआ भी था, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। And attempts to revive the traditional conservation method or developing new method of ecological farming are now widespread. तो इस टाइम पे क्या हो रहा था दोस्तों कि ट्रेडिशनल कंजर्वेशन मेथड्स है ना और न्यू मेथड्स को डेवलप करना, ठीक है, इकोलॉजिकल फार्मिंग एंड ये सब चीज़ें जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा पैमाने पे धीरे-धीरे क्या हो रही थी, फैल चुकी थी, ठीक है। And farmers and citizens group like the Bij Bachao Andolan, है ना, बीच बचाओ आंदोलन नहीं है ये, ये है बीज बचाओ आंदोलन in Tehri and Navdanya and Navdanya have shown that adequate level of diversified crops production without the use of synthetic chemical are possible and economically viable, ठीक है। तो बीज बचाओ आंदोलन के दौरान दोस्तों बीजों को बचाने की बात की गई थी और इस तरीके से बात की गई थी कि उन्होंने ये बात, क्योंकि तहरी में हुआ था और नवोदन्या, ये बात आपको ध्यान में रखनी है प्लेसेस, ठीक है। और इन्होंने ये कहा किया था कि भाई यहाँ पे क्रॉप प्रोडक्शन जो है वो बहुत ही सही लेवल का है। क्रॉप प्रोडक्शन यहाँ पे जो है, क्रॉप प्रोडक्शन अगर हमको करना है तो उसके लिए हमको कोई भी सिंथेटिक केमिकल की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सिंथेटिक केमिकल की ज़रूरत यहाँ पे हमको किसी भी तरीके से नहीं है, उसका यूज़ किए बिना भी हम डाइवर्सिफाइड क्रॉप प्रोडक्शन कर सकते हैं, यानी अलग-अलग तरीके की क्रॉप्स जो है वो हम बहुत अच्छे से उगा सकते हैं, ठीक है। और ये इकोनॉमिकली वायबल भी है, यानी इकोनॉमिकली भी ये हमको बहुत सपोर्ट करता है, क्योंकि सिंथेटिक केमिकल्स जो है वो इकोनॉमिकली उतने जो फिजिबल होंगे वो नहीं हो पाएँगे, ठीक है। ये यहाँ पे हुआ था।
फिर देखते हैं, in India joint forest management programme furnishes a good example for involving local communities in the management and restoration of degraded degraded forest. तो रिस्टोरे, अब जो डिग्रेडेड Forest थे, जो Forest बर्बाद हो चुके थे, अब उनको फिर से खड़ा करना था, ठीक है। तो जॉइंट Forest मैनेजमेंट प्रोग्राम चलाया गया, जिसने बहुत ही एक तरीके से अपन कह सकते हैं एक बहुत ही अच्छा एक मूवमेंट चलाया, जिसके अंदर लोकल कम्युनिटीज़ भी इन्वॉल्व हुई, ठीक है। And the programme has been in formal existence since 1988। तो 1988 से ये बिल्कुल अपने एग्जिस्टेंस में आया और इस अस्तित्व में आया, अच्छे से काम करना इसने स्टार्ट किया। And when the state of Orissa pass the first resolution for joint forest management, ठीक है, तो जो फर्स्ट रेजोल्यूशन था वो उड़ीसा ने लेके आया था इसको क्या करने के लिए, इम्प्लीमेंट करने के लिए। And JFM depends on the formation of local villages institution that undertake protection activities. तो जेएफएम का मेन काम क्या था दोस्तों, जेएफएम का मेन काम यह था, और ये इसके ऊपर ये फॉर्मेशन था करना था इसका, कि अपन लोकल इंस्टीट्यूशंस डेवलप करें किसी भी विलेज के अंदर, और वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लें कि वहाँ के जो Forest है उनको वो क्या करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे और प्रोटेक्शन एक्टिविटीज़ करेंगे, मोस्टली ऑन डिग्रेडेड Forest, जो कि डिग्रेडेड Forest है, है ना, उनके लिए मेनली, ठीक है। And land managed by the forest department. Okay, in return the members of these communities are entitled to intermediately benefits like non-timber forest produces and share in the timber harvested by successful protection. Okay, तो इससे क्या हुआ दोस्तों, इनकी ज़रूरतें भी पूरी होने लगी, बेनिफिट्स मिलने लगे इनको, ठीक है ना, जैसे टिम्बर्स वगैरह। And the clear lesson from the dynamics of both environmental destruction and reconstruction in India is that local communities everywhere have to be involved in same, some kind of natural resources management. तो natural resources को management में local communities का बा-, काफ़ी हद तक क्या रहा है दोस्तों, काफ़ी हद तक यहाँ पे हाथ रहा है, काफ़ी हद तक इन्वॉल्वमेंट रहा है, है ना, एनवायरनमेंट डिस्ट्रक्शन को बचाने के लिए, ठीक है। But there is still a long way to go before local communities at the center stage in decision making. Okay, तो डिसीजन मेकिंग में वहाँ की लोकल कम्युनिटीज़ का जो है दोस्तों वो बहुत बड़ी भूमिका रही है। And except only those economic और developmental active activities, okay, that are people centric, environment friendly and economically rewarding. Okay, तो क्या है, अगर अपन बात करें इकोनॉमिक और डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ की, तो दोस्तों उस जो इकोनॉमिकल डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ है, ठीक है, ये इसीलिए अपन बोल सकते हैं कि लोकल कम्युनिटीज़ की जो बात करते हैं अपन की, क्योंकि ये इकोनॉमिक और डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ में भी इन लोग इस तरीके से भाग लिए कि जो कि क्या होती है, पीपल सेंट्रिक, एनवायरमेंटल फ्रेंडली और इकोनॉमिकली रिवार्डिंग होती है, ठीक है।
ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे क्या होता है, अपना ये चैप्टर जो है वो ख़त्म होता है। ठीक है, अब जो हम पढ़ेंगे वो आगे इसका चैप्टर थ्री पढ़ेंगे। ठीक है, तो I hope कि आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। ठीक है, तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई होगी तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए धन्यवाद आपका बहुत बहुत।